Hello friends, welcome back again. और देखिए दोस्तों, यूनिवर्सिटी के अंदर ओल्ड सेमेस्टर के हमारे U G N E P traditional courses, professional courses के एग्जाम फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो गए हैं। तो एग्जाम फॉर्म फिल हो रहे हैं उन्नीस नवंबर से स्टार्ट हो गए हैं। एक दिसंबर लास्ट डेट रखी है एग्जाम फॉर्म फिल करने की। एग्जाम फॉर्म को फिल करके कॉलेज में सबमिट करने की लास्ट डेट रखी है दो दिसंबर। तो इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूं कैसे आप B S C agriculture semester one का एग्जाम फॉर्म फिल करेंगे, उससे जुड़ी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, आपको अपना एग्जाम फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले करना क्या है, आपको यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाना है। यहाँ पे जाना है एग्जामिनेशन के ऑप्शन में, इस ऑप्शन मिलता है एग्जामिनेशन फॉर्म, इस ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही देखिए आप आ जाएंगे एग्जाम शेड्यूल के ऑप्शन पे, जहाँ पे देखिए आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। एक है हमारा ओल्ड सेमेस्टर दिसंबर दो हज़ार चौबीस एग्जाम फॉर्म, जहाँ पे आपको अप्लाई now option click करना है। दूसरा मिलता है हमारा U G N E P odd semester exam form. तो देखिए दोस्तों, पहले जो हमारे U G N E P odd semester के एग्जाम फॉर्म फिल हो रहे थे वो इसी लिंक से फिल हो रहे थे, लेकिन अब आप इस लिंक पे क्लिक करते हैं, अप्लाई now option click करते हैं, तो आपका जो यहाँ पे पेज ओपन नहीं होगा। तो अब आपको करना क्या है, अगर आप यू जी एन ई पी के स्टूडेंट हैं या फिर ट्रेडिशनल कोर्सेज के स्टूडेंट है, प्रोफेशनल कोर्सेज स्टूडेंट है, तो आपको सभी स्टूडेंट को आप सिर्फ ओल्ड सेमेस्टर दिसंबर दो हज़ार चौबीस एग्जाम फॉर्म के सामने अप्लाई now option click करना है। क्लिक करते ही देखिए हम एडमिशन पेज पर जाएंगे, जहाँ पे देखिए ऑप्शन मिलता है देखने यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते देखिए आप जो एग्जाम फॉर्म के Main Page हो जाएंगे। इस पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वीडियो के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पे क्लिक करके आप इस पेज पे आ सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपको कॉलेज के लिंक अलग से मिल जाएगा और कैंपस के लिए लिंक अलग से मिल जाएगा। आप कॉलेज और कैंपस के अंदर आपको दो लिंक देखने को मिलते हैं, एक मेन पेपर एग्जाम फॉर्म के लिए और एक Back एग्जाम फॉर्म के लिए। लेकिन यहाँ पे एक्स स्टूडेंट के लिए कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है, तो आप एक बार ट्राई कर लीजिए। जो मेन पेपर एग्जाम फॉर्म के लिंक पे क्लिक करके एक्स स्टूडेंट का फॉर्म आप फिल कर सकते हैं, अदरवाइज एक्स स्टूडेंट के लिए अलग से लिंक यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे अभी मैं सिर्फ आपको फिल करके दिखा रहा हूँ कॉलेज का एग्जाम फॉर्म, कैंपस का एग्जाम फॉर्म भी सेम तरीके से आपको फिल करना है। तो आप स्टूडेंट कॉलेज के हैं, कैंपस के हैं, उस हिसाब से आपको अपना एग्जाम फॉर्म फिल करना है। तो यहाँ पे मैं फॉर्म फिल कर रहा हूँ B S C agriculture semester one का, जिसके लिए मुझे यहाँ पे क्लिक करना है main paper exam form for college, इस ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करते देखिए हम नेक्स्ट स्टेप पर जाते हैं, जहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन नंबर मेंशन करना है। इसके बाद एप्लीकेंट का नेम आप फुल नेम मेंशन कर सकते हैं या फिर तीन करेक्टर शुरुआत के आप मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद सेमेस्टर के अंदर आपको सेमेस्टर वन सेलेक्ट कर लेना है और फिर राइट कैप्चा फिल करना है, सर्च ऑप्शन क्लिक करना है। क्लिक करते देखिए बीएससी एग्रीकल्चर ऑनर्स जो फोर ईयर का प्रोग्राम है उसके सेमेस्टर वन की डिटेल यहाँ पे शो कर जाएगी स्टूडेंट। अब यहाँ पे हमें दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, सबमिट फॉर्म और पे फी। तो सबसे पहले आपको सबमिट फॉर्म के ऑप्शन पे जब ऑप्शन मिलता है हमें submit form, exam form, semester year first, इस ऑप्शन में भी क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट स्टेप में आपको स्टेप वन शो करेगा, जहाँ पे आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर शो करेगा, रोल नंबर शो नहीं करेगा, कैंडिडेट का name, father's name, mother's name, semester और डेट ऑफ बर्थ मेंशन रहेगी। साथ में कॉलेज की डिटेल आपको शो करेगी। इसके बाद देखिए आपको कोर्स के अंदर सब्जेक्ट की डिटेल शो करेगी, तो आपको चेक कर लेना है जो सब्जेक्ट्स हैं आप स्टडी कर रहे हैं वो सब्जेक्ट यहाँ पे मेंशन है या नहीं है। अगर सारे सब्जेक्ट सही हैं तो काफ़ी अच्छी बात है, अदरवाइज सब्जेक्ट सही नहीं है तो आप अभी फॉर्म फिल मत कीजिएगा। अभी यहाँ पे वेबसाइट में अपडेट हो रहा है तो आपको हो सकता है सब्जेक्ट बाद में यहाँ पे आए। साथ में यहाँ पे आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट्स देखने को मिलते हैं, तो तीन ऑप्शनल सब्जेक्ट आपको सेलेक्ट करने हैं यहाँ पे।
तो आपके सब्जेक्ट अगर पहले से यहाँ पे जो कंपलसरी है वो वही सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं तो ऑप्शन सब्जेक्ट अभी फिल मत कीजिएगा। उसके बाद जब यह ऑप्शन आपका हट जाएगा तब आप यहाँ पे सबमिट और नेक्स्ट ऑप्शन क्लिक करके अपना फॉर्म फिल कीजिएगा। अदरवाइज आपको यहाँ पे जो ऑप्शन सब्जेक्ट है यहाँ पे आपको पढ़ने हैं तो यहाँ पे सिलेक्ट कीजिएगा, जो कौन से ऑप्शन सब्जेक्ट यहाँ पे पढ़ रहे हैं वो सब्जेक्ट यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। सब्जेक्ट सेलेक्ट होने के बाद आपको सबमिट एंड नेक्स्ट क्लिक करना है। सबमिट और नेक्स्ट क्लिक करने के बाद हम फी पेमेंट के स्टेप पे आ जाएंगे। तो आपको फर्स्ट सेमेस्टर कितनी फी पे करनी है वो यहाँ पे शो कर रहा है बत्तीस सौ सत्तानवे रुपये आपको फी पे करनी है। तो इस फी को पेमेंट करने के लिए आपको मिलता है click here to make online payment, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते देखिए हम पेमेंट पेज पर जाएंगे, जहाँ पे पेमेंट आप debit card, credit card, net banking, U P I के थ्रू कर सकते हैं। तो आपको जिस मेथड से पेमेंट करनी है पेमेंट कर लीजिएगा। पेमेंट कंप्लीट होते ही आपके सामने फी स्लिप जनरेट हो जाती है, इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा। अदरवाइज आपके सामने फी स्लिप जनरेट नहीं होती तो आपको दोबारा से अपने फॉर्म को सर्च करना है। यहाँ पे देखिए आपका फॉर्म की डिटेल शो करेगी। पहले यहाँ पे जो शो कर रहा था सबमिट फॉर्म, अब यहाँ पे सबमिट फॉर्म के सामने आपको शो करेगा कंप्लीटेड।
पे फी के ऑप्शन में आपको जो फी स्लिप है उसका प्रिंट शो करेगा। इस पर क्लिक करके आपको जो आपकी पे स्लिप है जो आपकी फी पेमेंट की उसका आपको प्रिंट आउट निकाल के अपने पास सेव रख लीजिएगा। साथ में आपको प्रिंट के ऑप्शन में दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, प्रिंट का और सेल्फ फॉर्म का। तो प्रिंट के ऑप्शन में क्लिक करके अपना फाइनल प्रिंट आपको डाउनलोड कर लेना है। इसमें आपको साइन करके अपने पास इसको सेव रख लेना है। ये जो आपका कॉलेज में सबमिट होगा। साथ में आपका सेल्फ फॉर्म है, इसका प्रिंट आउट निकाल लेना है। इसमें आपको अपना नेम और सिग्नेचर कर, यहाँ पे कर लेना है। ये आपका भी कॉलेज में सबमिट होगा। अब आपको करना क्या है,
आपको तीनों डॉक्यूमेंट का प्रिंट आउट निकाल के उसमें साइन और सिग्नेचर करके आपको कॉलेज में जाके सबमिट कर देना है। कॉलेज में सबमिट करने की लास्ट डेट रखी है दो दिसंबर। दो दिसंबर को इसको आपको कॉलेज में जाके सबमिट करा देना है। अपना अपना एग्जाम फॉर्म का प्रोसेस कंप्लीट कर लेना है। हो सकता है कॉलेज में आपके इन तीन डॉक्यूमेंट के अलावा आपसे जो टेंथ ट्वेल्थ के डॉक्यूमेंट वगैरह मांगे जाए तो आपको कॉलेज में पता कर लेना है कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपसे मांगे जा रहे हैं। उन डॉक्यूमेंट के साथ आपको तीन डॉक्यूमेंट का प्रिंट आउट निकाल के कॉलेज में सबमिट कर देना दो दिसंबर तक। तो इस तरीके से आप B S C agriculture semester one का एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हैं।